तो आप सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार। आज के इस लेट नाइट सेशन में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आशा कर रहा हूँ कि आप सभी बेहतरीन होंगे, ज़बरदस्त होंगे और कल के प्रमोशन एग्जाम्स के लिए तैयार होंगे और कल का जो दिन होगा वो आपके नाम होगा। यस, बहुत ही शानदार तरीके से आप लोगों ने तैयारी की है। ईश्वर का धन्यवाद करिए कि ये मौका मिला है आपको कल अपने तैयारी जो किए हैं उसको परिणाम में बदलने का। तो जब ऐसे अवसर मिलते हैं तो हम तीन तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। एक तो अपना मन, जहाँ पर सारी चीज़ें स्टोर है, उसको इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा तार्किक बुद्धि, जो हमको अनुभव से, पिछले पास्ट रिकॉर्ड से, रिकॉल क्वेश्चन से मिला है। और तीसरा जो है हमारा ज्ञान कौशल है, जो हमने अभी पढ़ा है। तो एक मन है और एक तार्किक बुद्धि और एक ज्ञान। तो ये तीन चीजों का हमें इस्तेमाल करना है कल, और आप यकीन मानिए परिणाम जबरदस्त होने वाला है, शानदार होने वाला है, क्योंकि आपकी तैयारी भी बहुत ही शानदार है। तो टीना जी मेरी आवाज़ आ रही है आप तक? आप सभी तक मेरी आवाज़ आ रही है?
हाँ सर, आवाज आ रही है।
बढ़िया। <clears throat> तो बहुत सारे साथी सो गए होंगे क्योंकि कल उनको प्रमोशन एग्जाम है, कोई बात नहीं, या कई साथी सफर में भी जा रहे हैं। आप जो है कल का एग्जामिनेशन देखिएगा शाम को, जब कल हम रात को रिकॉल क्वेश्चन डिस्कस करेंगे तो वो सारे क्वेश्चन हैं जो आप पहले से ही उसको पढ़ चुके हैं। और पाँच से दस प्रति दस जो क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े नए आते हैं जो आने वाले प्रमोशन एग्जाम्स के साथियों को मदद होता है। लेकिन जो 90 टू 95 परसेंट क्वेश्चंस हैं वो आप कर चुके हैं। आज के सेशन में जो मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ वो 18 जून को एग्जामिनेशन हुआ था। 18 जून को एग्जामिनेशन हुआ था और जो क्वेश्चन आए थे, भले ही यहाँ आपको दिख रहा होगा स्केल टू से थ्री है, लेकिन आपके लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। ये सवाल से आपको एक तरीका मिलेगा कि कैसे कैसे सवाल अभी पिछले महीने आए थे। तो ये शुरुआत करने से पहले सतीश चंद्र झा जी और बहुत सारे साथी जुड़ चुके हैं। दिव्या जी आ गए, कहाँ अभी जुड़े नहीं है, है ना? तो और दूसरा जो मैं भाग कह रहा था कि आइए ईश्वर का धन्यवाद करें कि कल एक बेहतरीन परिणाम होगा। आइए ईश्वर का धन्यवाद करें कि कल बेहतरीन परिणाम होगा। जो पिछले समय आपने तैयारी की है उसी का काम होगा और सफलता की सूची जब फाइनल निकलेगी उसमें भी आपका नाम होगा और जब हम फिर उसके बाद मिलेंगे तो एक खुशियों का पैगाम होगा और आप सभी के लिए एक बेहतरीन इंतजाम होगा। तो ज्ञान जो आपने पिछले समय लिया है, आपको यकीन मानिए कि ये परिणाम जो है आपके साथ है, बस आप उसको बिलीव करिए। मैं देख पा रहा हूँ कि वो सारी चीजें आप देखिए, जब से जुड़े होंगे आप इस चीज को महसूस किए होंगे कि बैंक से आने के बाद ज्यादातर साथी साढ़े सात बजे तक आते हैं, साढ़े सात बजे तक आते तक अपना बैग भी नहीं रख पाते होंगे, टिफिन भी नहीं रख पाते होंगे, तब से पढ़ रहे हैं। तो सोचिए ईच एंड एवरी मोमेंट के लिए धन्यवाद करिए, उस समय के लिए धन्यवाद करिए, ईश्वर का धन्यवाद करिए और उनसे प्रार्थना करेंगे हम कि कल जो है वो आपके साथ रहेंगे और फिर सारे ऑप्शन अब फिर टिक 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 करना है और मैं भी आपके साथ रहूँगा। तो जो साथी मेरे को साथ में ले जाना चाहते हैं वो बिल्कुल लेके जाके ले जा सकते हैं। मैं कल आपके साथ एग्जामिनेशन में रहूँगा और आप इसको आजमा के देख लीजिएगा। तो फटाफट एक आधे घंटे का सेशन, आधे घंटे में आपको अपनी बातों के ऊर्जा से जगा के रखूँगा। साथ ही साथ जितनी देर आप मेरे साथ रहेंगे उतनी देर आपके जो प्रमोशन एग्जाम्स के लिए जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट वो आपको दृष्टिकोण मिलेगा। तो ये क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूँ 18 जून 2023 पिछले महीने जो एग्जाम हुए थे बड़ौदा यूपी बैंक के साथियों का, जिनका रिजल्ट भी निकल चुका है। आप देखिए इसमें जितने भी साथी जुड़े थे जो एग्जामिनेशन में, उनमें 90% साथियों का सिलेक्शन हो गया। आपने अभी एक आध दिन हम लोग उसको सेशन भी रखेंगे। तो पहला प्रश्न यहाँ पर डिस्कस करेंगे। दिव्या जी जरा पढ़िए पहला क्वेश्चन आज से फटाफट थोड़ा आप पढ़ लीजिए, फिर मैं आपको डिस्कस करके बताऊंगा।
What is the exposure ceiling for individual infrastructure as per BUPB policy?
तो ये क्रेडिट पॉलिसी से जुड़ा हुआ सवाल है। ये सवाल कहना चाह रहा है कि बड़ौदा यूपी बैंक के क्रेडिट पॉलिसी के अनुसार किसी एक इंडिविजुअल अगर कस्टमर है, इंडिविजुअल अगर बारोवर है, तो उसको अगर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लोन ले रहे हैं तो उसको मैक्सिमम एक्सपोजर कितना लोन दे सकते हैं। तो आप, आप ये एक्सपोजर लिमिट से जुड़ा हुआ सवाल है। तो आप इसमें जैसा कि जानते हैं कि अगर सिंगल एक्सपोजर है तो पंद्रह परसेंट का होता है, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है, सिंगल एक्सपोजर है तो ट्वेंटी परसेंट होता है, और अगर ग्रुप एक्सपोजर है तो फोर्टी परसेंट है, और ग्रुप एक्सपोजर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है तो फिफ्टी परसेंट है। लेकिन यहाँ पर पूछा कि इंडिविजुअल इंफ्रास्ट्रक्चर तो twenty percent of the capital fund of the banks, तो ये आपके BUPB पॉलिसी में है, आपकी पॉलिसी में भी सेम है, इनके जैसा ही है। और अगर यही जो है सिंगल एक्सपोजर जो है विदाउट इंफ्रास्ट्रक्चर आता, नाम सामान्य आता तो यहाँ फिफ्टीन परसेंट है। अगर सामान्य में ग्रुप एक्सपोजर है तो फोर्टी परसेंट है, और इंफ्रास्ट्रक्चर में ग्रुप एक्सपोजर है तो वो फिफ्टी परसेंट है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, exposure ceiling for individual and group borrower. अब यहाँ पर पूछ लिया, देखिए विदाउट इंफ्रास्ट्रक्चर वाला सवाल है, इसमें पूछा है इंडिविजुअल का भी कितना एक्सपोजर होगा और ग्रुप का भी कितना एक्सपोजर होगा। तो ये जो एक्सपोजर लिमिट पूछा है ये विदाउट इंफ्रास्ट्रक्चर है, और जैसा कि मैंने कहा कि पंद्रह और चालीस, जैसे टीना जी ने कहा कि एक्सपोजर सीलिंग सिंगल अगर बोरोवर है तो fifteen percent of the capital fund of the bank, और ग्रुप बोरोवर है तो forty percent of the capital of the bank है। और इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया तो ट्वेंटी परसेंट सिंगल बोरोवर के लिए है, फिफ्टी परसेंट जो है ग्रुप बोरोवर के लिए। याद हो गया टीना जी आपको? वाह, बहुत बढ़िया। आप लोग हाँ ना कुछ नहीं कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा हाँ ना करिए। आवाज नहीं आ रही है मेरी? <clears throat> ओके, तो यहाँ पर ये क्लियर हो गया होगा आपको कि इंफ्रास्ट्रक्चर अगर एक्सपोजर सिंगल है तो आपको ट्वेंटी परसेंट, और इंफ्रास्ट्रक्चर अगर ग्रुप है तो फिफ्टी परसेंट, और अगर एक्सपोजर बिना इंफ्रास्ट्रक्चर का है, सिंगल है तो फिफ्टीन परसेंट, अगर एक्सपोजर बिना इंफ्रास्ट्रक्चर के है, विदाउट इंफ्रास्ट्रक्चर है, सामान्य है, तो ग्रुप एक्सपोजर जो है फोर्टी परसेंट है। मतलब ये टू टू थ्री है, इसलिए इस लेवल का पूछा, सामान्य क्लरिकल टू ऑफिसर में नहीं पूछता, ऑफिसर टू मैनेजर में जरूर पूछता है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर लेते हैं। यहाँ पर पूछा है, ये जरा टीना जी पढ़िए जोर से, या नरेंद्र पाल जी पढ़िए जरा, नरेंद्र पाल जी।
What is the PMJJY premium for entry in December month?
वाह,
Sir दिसंबर में जेजेवाई में तीन सौ बयालीस नहीं फोर सौ वाला रहेगा सर तो उसमें दो सौ अट्ठाईस आना चाहिए सर।
चाहे किसी भी स्केल में हो, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और अटल अटल पेंशन योजना के प्रीमियम जरूर आते हैं।
हाँ, सर एक मिनट।
तो यहाँ पर जैसे टीना जी ने सवाल पूछा, तो ये सवाल चूँकि स्केल टू टू थ्री का है, इसलिए देखिए इसमें क्या पूछ दिया, अगर कोई सब्सक्राइबर दिसंबर महीने में ज्वाइन करता है तो उसके लिए प्रीमियम कितना पड़ेगा।
तो आप इस स्क्रीन को देखिए, इस स्क्रीन से आपको सारा आइडिया हो जाएगा कि एक जून 2022 से नए प्रीमियम रिवाइज हुए और उस नए प्रीमियम में प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, जिसमें लाइफ कवर किया जाता है, दो लाख का मैक्सिमम कवरेज होता है, तो ये सालाना इसका जो प्रीमियम है फोर थर्टी सिक्स है, चार सौ छत्तीस रुपया पर सब्सक्राइबर पर एनम है। और अगर कोई सब्सक्राइबर जून, जुलाई, अगस्त महीने में सब्सक्राइब करता है तो 436, अगर कोई सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में करता है तो 342, अगर कोई दिसंबर, जनवरी, फरवरी में करता है तो 228 और अप्रैल, मार्च मार्च, अप्रैल एंड मई करता है तो 114। लियन पीरियड इसमें थर्टी डेज है और ये जो है कवर जो है इसका वो फर्स्ट जून से लेके इकतीस मई तक है। तो ये आपका प्रीमियम है। इसमें पूछा है दिसंबर में, तो दिसंबर में होगा 228। ओके, बहुत बढ़िया। जैसे देखिए टीना जी को पूरा पूरा याद हो गया। ओम मीना जी, ये जितनी सारी जानकारियां बताई जा रही हैं ये इंटरव्यू के लिए भी हैं और आज इंटरव्यू का सेशन नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि कल हमारे इन होनहार साथियों का एग्जामिनेशन है सुबह, कल हम इंटरव्यू का सेशन करेंगे, ठीक है? तो आपका फिर आपका मौका देंगे, आपका पहला इंटरव्यू लिया जाएगा, ठीक है? आप तैयार रहिएगा। <clears throat> चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पूछा गया what is the P M J J B Y exit age. तो जरा टाइप करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिए मेरे होनहार साथी, अगर ये सवाल आएगा तो आप क्या जवाब देंगे? एग्जिट एज क्या है P M J J B Y का? प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के बारे में देखिए यहाँ पर दो सवाल पूछा गया और ये इनमें से कोई भी सवाल आएगा आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे, जैसा कि कमेंट बॉक्स में मैं देख पा रहा हूँ आप बहुत अच्छा इसका आंसर दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का जो एज क्राइटेरिया होता है इसको सब्सक्राइब करने का, वो 18 से लेके 50 साल होता है। लेकिन अगर कोई 18 से लेके 50 साल के बीच एंटर कर जाता है इस स्कीम में तो वो ये सेवाएं, ये कवरेज जो है 55 साल तक लिया ले सकता है। तो यहाँ पर आंसर होगा 55 इयर्स। तो ये एग्जिट एज है, इसके बाद उसको ये कवरेज नहीं मिलेगा। यहाँ पर क्या है, अगर एज क्राइटेरिया सामान्य पूछेगा तो 18 से 50 साल होगा। 18 से 50 साल के बीच ये स्कीम को अगर उसने सब्सक्राइब कर लिया और प्रीमियम रिन्यूअल पटा रहा है तो उसको 55 साल तक ले जा सकता है। बहुत बढ़िया दिव्या जी, है ना। अब इसी कड़ी में आप प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना को भी देख लीजिए, वहां पर 18 से लेके 70 साल है। दोनों में अंतर है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना एक्सीडेंटल डेथ या डिसेबिलिटी पर मिलता है और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना जो है सामान्य मृत्यु पर मिलता है। ये डेथ क्लेम है ये भी, लेकिन ये किसी भी कारण से अगर ये डेथ हो जाती है तो मिलता है।
दोनों में एक और अंतर है, इसमें एक में लियन पीरियड है, एक में लियन पीरियड नहीं है। अगर सामान्य मृत्यु होती है तो पीएमजेजेबीवाई में थर्टी डेज का लियन पीरियड है। आज पॉलिसी लेता है तो तीस दिनों के बाद ही क्लेम मिलेगा, जबकि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में आज पॉलिसी लिया, दुर्घटना कल भी हो सकती है, इसलिए वहाँ पर लियन पीरियड नहीं है। <clears throat> चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what is the penalty for premature FDR? जरा टाइप करके फटाफट बता दीजिए। हाँ जी दिव्या जी, माइक ऑन करके बताइए, कोई पेनल्टी है आपके यहाँ एफडीआर पे? अगर कोई One percent है, बहुत बढ़िया।
Sir one percent.
<clears throat> ज्यादातर बैंकों में ये वन परसेंट का पेनल इंटरेस्ट है। क्यों? क्योंकि एक एफडीआर को प्रीमेच प्रीमेच्योर पेमेंट के लिए ले रहे हैं। इसमें से अगर आवाज नहीं आ रही है, बोल रही हैं जो टीना जी, हम्म, आवाज नहीं आ रही है?
आ रही है सर।
आ रही है, ओके ओके, वो थोड़ा उनका घर दूर है ना, इसलिए नहीं आ रही है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर दिव्या जी एक बात बताइए, ये प्रीमेच्योर एफडीआर है, इसको मना कर सकता है बैंक में, रिफ्यूज the premature FDR, उसका सीलिंग क्या है?
सर पंद्रह lakh and above.
Okay, fifteen lakhs एक सीलिंग है, उससे ऊपर अगर प्रीमेच्योर पेमेंट के लिए आता है तो उसको बैंक मना कर सकती है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा पिनल इंटरेस्ट आया था अट्ठारह जून को, और जो सवाल मैंने अभी आपसे पूछा वो सवाल भी आया था अट्ठारह जून को क्लरिकल टू ऑफिसर में। दूसरा ये भी मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, एक होता है non callable deposit, non callable deposit. तो नॉन कॉलेबल डिपॉजिट में आप लोगों को बता दे रहा हूँ, सवाल आएगा तो आप कर लीजिएगा। नॉन कॉलेबल डिपॉजिट में जो पेनल इंटरेस्ट है या पेनल्टी है वो टू परसेंट का होता है, क्योंकि नॉन कॉलेबल जो डिपॉजिट होता है वो ऐसा डिपॉजिट होता है जिसको पाँच साल दस साल ऐसा आपको फिक्स रखना है तो वो फिक्स रहेगा। अगर नॉन कॉलेबल डिपॉजिट में लाते हैं तो वो इंटरेस्ट रेट जो रहता है उसमें टू परसेंट की पेनल्टी होती है, और जो ये नॉर्मल जो कॉलेबल डिपॉजिट है प्रीमेच्योर आता है तो वन परसेंट की पेनल्टी होती है। और नॉन कॉलेबल में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट उनको बेनिफिट मिलने वाला था वो बेनिफिट भी नहीं मिलेगा। तो ये आपको वन परसेंट का पेनल्टी है इंटरेस्ट प्रीमेच्योर पेमेंट अगर लेते हैं किसी एफडीआर का तो। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर जरा दिव्या जी पढ़िए, आपकी आवाज अच्छी है।
What is the provision for sub standard secured and unsecured loan होगा सर इसके आगे, मतलब सब सब स्टैंडर्ड सिक्योर और अनसिक्योर लोन के लिए प्रोविजन क्या होना चाहिए?
बहुत ओके, बता दीजिए आंसर क्या होगा।
पंद्रह और पच्चीस परसेंट होगा।
ओके, बहुत बढ़िया। तो ये प्रोविजन से जुड़ा हुआ एक सवाल एनपीए में सबसे ज्यादा पॉपुलर सीरीज का सवाल होता है एनपीए का। हालांकि ये सवाल हायर स्केल में पूछता है, क्लरिकल टू ऑफिसर में तो वो डाउटफुल एसेट्स वाला या लॉस एसेट का पूछता है। तो ये हम स्केल टू टू थ्री की चर्चा कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर सिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड एसेट है तो फिफ्टीन परसेंट प्रोविजन होता है और अनसिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड एसेट है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रोविजन होता है। बहुत बढ़िया। अगला सवाल है, बहुत ही ये पॉपुलर सीरीज का सवाल है जो क्लरिकल टू ऑफिसर में भी आता है। For hundred percent provisioning on doubtful assets what will be the period in doubtful category. यहाँ पर बोल रहा है डाउटफुल कैटेगरी में हंड्रेड परसेंट प्रोविजनिंग होगा, चाहे वो सिक्योर्ड हो चाहे अनसिक्योर्ड हो, तो उसका पीरियड क्या होगा डाउटफुल में, बताइए जरा, टाइप करके बता दीजिए। नरेंद्र पाल जी बोल रहे हैं थ्री इयर्स एंड अबव, गलत है ये, गलत हो जाएगा ये। <clears throat> Above three year होगा, अगर अबव थ्री ईयर होगा, more than three years in doubtful asset, तभी जाके वो हंड्रेड परसेंट प्रोविजनिंग होगी। तो ये जरा कंफ्यूजन हो जाता है, आप इसको ठीक कर लीजिएगा। कई बार देखा हूँ ये सवाल आता है तो हमारे साथी जो है गलत कर जाते हैं, थ्री इयर्स का सीलिंग जो है टिक कर देते हैं, क्योंकि हम लोग इतने सारे टेट पढ़े होते हैं ना, हमारे मन मस्तिष्क में क्या ही चलता रहेगा, है ना। तो इसी वजह से ये वाले में आप ध्यान रखिएगा, डाउटफुल कैटेगरी में अगर तीन साल से ऊपर है तो हंड्रेड परसेंट प्रोविजन होगा, चाहे वो सिक्योर्ड हो चाहे अनसिक्योर्ड हो। अदरवाइज अगर डाउटफुल वन कैटेगरी में है तो सिक्योर्ड पोर्शन का ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रोविजन होगा। अगर डाउटफुल टू कैटेगरी में है तो सिक्योर्ड पोर्शन का फोर्टी परसेंट प्रोविजन होगा, और डाउटफुल थ्री कैटेगरी में है तो सिक्योर्ड पोर्शन का हंड्रेड परसेंट प्रोविजन होगा। बाकी सभी कैटेगरी में अगर अनसिक्योर्ड एसेट है तो उसका हंड्रेड परसेंट प्रोविजन होगा। तो यहाँ पर डाउटफुल थ्री कैटेगरी, अगर डाउटफुल में तीन साल से ज्यादा होता है तो डाउटफुल थ्री कैटेगरी में जाता है। तो कोई भी जब अकाउंट्स है इरेगुलर होता है तो उसके बाद जब एनपीए शुरू होता है तो एनपीए शुरू होने के बाद वो सब स्टैंडर्ड में एक साल रहता है, डाउटफुल वन में एक साल रहता है, डाउटफुल टू में दो साल रहता है, मतलब तीन साल तो डाउटफुल वन और टू में रह गया, तीन साल से ऊपर हुआ तो डाउटफुल थ्री में चला जाएगा, और डाउटफुल थ्री में चला गया तो हंड्रेड परसेंट प्रोविजन है। बहुत बढ़िया। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर लेते हैं। What are the KYC four key element. ये सवाल जो है बहुत ही पॉपुलर सीरीज का, नेशनलाइज बैंकों में या ग्रामीण बैंकों में ये सवाल पूछता है और इसके लिए कोई स्किल नहीं देखता, सभी में ये पूछ सकता है कि नो your customer guideline में चार की एलिमेंट जो क्या है, क्योंकि किसी कस्टमर और बैंक का संबंध यहीं से स्टार्ट होता है, उसको बोलते हैं केवाईसी गाइडलाइन।
ये बोल रहे हैं शिव कुमार जी, इसके बारे में इंटरव्यू में पूछा था आप स्केल थ्री के लिए। वाह, ये बहुत बात, किसके बारे में पूछा था? अभी जो पहले सवाल किए थे उसके बारे में। अच्छी बात है। तो यहाँ पर जो की एलिमेंट होता है केवाईसी का, वो चार की एलिमेंट होते हैं। पहला है कस्टमर एक्सेप्टेंस पॉलिसी, दूसरा है कस्टमर आइडेंटिफिकेशन प्रोसीजर, तीसरा है मॉनिटरिंग ऑफ ट्रांजेक्शन एंड चौथा है रिस्क मैनेजमेंट। तो जब भी इंटरव्यू में आपसे पूछा जाए तब भी इसी सीक्वेंस में बताइएगा। एग्जामिनेशन में ज्यादातर ये चार एलिमेंट दिए रहते हैं, पांचवा कुछ मिसमैच सा दिया रहता है, उसको टिक करना होता है। तो वैसा ही आया होगा, क्योंकि आजकल आपके कल प्रमोशन एग्जाम होंगे ना, तो उसमें आपको पाँच ऑप्शन मिलेंगे। तो इसमें चार ऑप्शन तो है customer acceptance policy, customer identification, monitoring of transaction, risk management. पांचवा ऑप्शन दिया होगा एनपीए मैनेजमेंट। तो एनपीए मैनेजमेंट केवाईसी का टूल नहीं है। तो यहाँ ये चार एलिमेंट याद रखिए, इसके बाहर का कुछ होगा तो हम लोग उसको टिक कर देंगे। अब बात करते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, सवाल जरा पढ़िए जरा टीना जी, आप तक तो अभी आवाज आ रही होगी मेरी।
आ रही है सर, आ रही है। Amount for priority sector in dwelling unit for slum and rehabilitation.
हाँ बताइए जरा, क्या आप, आपकी बच्ची भी पढ़ रही है, है ना?
Priority.
देखिए वो एकदम बैंक में एकदम बड़ा सा मैनेजर बनेगी, स्केल थ्री में डायरेक्ट भर्ती होगा उसका, या आरबीआई में सिलेक्शन होगा, क्योंकि वो रात को आपके साथ जग के पढ़ रही है। तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि amount for priority sector in dwelling unit for slum and rehabilitation पूछा गया है। ये इसके लिए क्या करती है बैंक, किसी हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज या गवर्नमेंट एजेंसी को लोन देती है, और ताकि वो उसके आगे लोन दे, मतलब उन घर बना के उनको बेच पाएँ। तो इसको बोलते हैं स्लम एंड रिहेबिलिटेशन के लिए। मतलब ऐसे लोग जो स्लम काम उसमें रहते हैं वहाँ पर झुग्गी झोपड़ी वगैरह में, तो उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए एक ड्वेलिंग यूनिट में अगर कितना रुपए होगा तो प्रायोरिटी सेक्टर का हिस्सा होगा। तो ये हमारे कुछ साथी, होनहार साथी अच्छा बता रहे हैं। तो वो है ten lakhs rupees per unit. तो दस लाख रुपए पर यूनिट अगर स्लम एंड रिहेबिलिटेशन के लिए ड्वेल यूनिट में अगर अमाउंट है और वो किसी कंपनीज को लोन दिया गया है for their on their lending, तो उसको प्रायोरिटी सेक्टर का हिस्सा माना जाएगा। तो ये हाउसिंग लोन का एक, देखिए स्केल टू और थ्री में है तो ये थोड़ा सा टफ सा लग रहा होगा। नॉर्मली आपका क्लरिकल टू ऑफिसर होता है तो क्या पूछता है कि हाउसिंग लोन अगर अर्बन एरिया में है तो मैक्सिमम लोन कितना होगा प्रायोरिटी सेक्टर में, तो वह पैंतीस लाख। अदर देन मेट्रो है तो कितना होगा, पच्चीस लाख। फिर उसमें प्रोजेक्ट कास्ट भी होता है। अदर देन मेट्रो है तो प्रोजेक्ट कास्ट आपका होता है तीस लाख, और मेट्रो में है तो प्रोजेक्ट कास्ट होता है पैंतालीस लाख। लेकिन यहाँ पर ड्वेल यूनिट पूछ लिया स्लम एंड रिहेबिलिटेशन के लिए प्रायोरिटी सेक्टर का। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर जरा नरेंद्र पाल जी पढ़िए जरा, सवाल क्या है देखें जरा।
जी sir. Income ceiling for interest subvention in education loan under CSIS scheme.
Okay, बताइए जरा क्या बोल रहा है ये सवाल।
सर ये इनकम सीलिंग बताई है, फैमिली इनकम सीलिंग, ये छह लाख होगा सर।
हाँ, कितना है? हम्म, तो जो सी एस आई एस है, central sector interest subsidy schemes, ये एजुकेशन लोन में जो भी होनहार विद्यार्थी हैं वो पढ़ते हैं, उनको एक बेनिफिट देती है सरकार इंटरेस्ट सब्सिडी के रूप में, ताकि उनका बच्चा पढ़ पाए और देश निर्माण में अपना योगदान दे।
साढ़े चार होगी सर।
तो इसके लिए एक इनकम सीलिंग दिया है, फैमिली इनकम कितनी होनी चाहिए। अगर वो इनकम सीलिंग में आते हैं तो उनको जो इंटायर मोरेटोरियम पीरियड है उसका इंटरेस्ट माफ कर दिया जाएगा। तो वो है सी एस आई एस के लिए 4.5 lakhs per family per annum, central sector interest subsidy scheme. तो यहाँ पर एजुकेशन लोन में फैमिली इनकम है साढ़े चार लाख। और एक स्कीम और होता है पढ़ो परदेश। पढ़ो परदेश में कितना है आपका family income?
Sir six lakh.
Six lakhs है। पढ़ो परदेश के लिए जो है वो विदेश में पढ़ने जाने के लिए हायर एजुकेशन के लिए देते हैं, फैमिली इनकम होना चाहिए सिक्स लैक्स। और पढ़ो परदेश किसके लिए अवेलेबल है? माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए अवेलेबल, ठीक है, किसके लिए है?
जी सर।
माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए।
माइनॉरिटी।
और एक स्कीम होता है doctor Ambedkar interest subsidy schemes for Other Backward, other backward category, और होता है एक होता है आईबीसी, है ना, और ओबीसी।
ji sir. eight. जी।
तो, अ, क्या होता है इन डॉक्टर अंबेडकर के लिए? वो एट लैक्स है, ठीक है।
एट लाख।
चलिए, तो यहाँ पर जो, अ, इनकम सीलिंग के लिए आपको क्लियरिटी हो गया। अब बात करते हैं ये सवाल जरा पढ़िए दिव्या जी, ये सवाल क्या है फटाक से पढ़ लीजिए, तो क्या पूछ रहा है?
Collateral security is required in agricultural infra fund scheme AIF for how much amount?
Okay, याद आ रहा है कुछ?
Sir ये को नहीं समझ में आ रहा सर।
एग्री इंफ्रा फंड एक नया स्कीम है जो पिछले, उम, इक्कीस बाईस में आया था और बीस इक्कीस में लॉन्च हुआ था। तो एग्री इंफ्रा फंड के लिए ये होता है, एग्रीकल्चर सेक्टर में जो किसान काम करते हैं वहाँ पर उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी होती है। आप बताइए दिव्या जी, आप गाँव देखें, गाँव कि शहर में पोस्टिंग है कि गाँव में?
सर दोनों ही देखा, मतलब अभी शहर में है, पहले गाँव में थी।
ठीक है, तो गाँव में देखिएगा सब खेती बाड़ी करते हैं, लेकिन उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता है। फसल को रखने के लिए जगह नहीं होती है, धान को रखने के लिए जगह नहीं होती है, उनके पास पैदावार हो जाता है, पैदावार को स्टोर करने के लिए जगह नहीं होता है। मतलब पोस्ट हार्वेस्टिंग जितनी भी एक्टिविटीज होती है ना, उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, मार्केट यार्ड चाहिए, ये सारी चीजें चाहिए। तो इसके लिए जो लोन स्कीम दिया है कि एक किसान फिर क्या होता है, किसान के पास कुछ है नहीं तो क्या करेगा शिव कुमार जी, वो उसको औने पौने दाम में तुरंत बेचना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी एग्री इंफ्रा फंड स्कीम्स में उन्होंने कहा है कि दो करोड़ तक के जो भी लोन है वो कोलेटरल फ्री होंगे। तो ये अगर दो करोड़ से ऊपर के हैं तो उनको कोलेटरल चाहिए, यही बात है। तो दो करोड़ के याद रखिए, आपका प्रमोशन एग्जाम में सवाल आएगा तो दो करोड़ को आप देख लीजिएगा सवाल क्या पूछ रहा है। तो यही है कि एग्रीकल्चर सेक्टर को उसको अच्छे से उनकी इनकम हो जाए, उनकी रख रखाव हो जाए, उसके लिए एग्री इंफ्रा जो फंड स्कीम है उसमें लोन प्रोवाइड किया जाता है। और ज़्यादातर बैंकों में ये दो करोड़ तक ही दिया जाता है, क्योंकि ये विदाउट कोलेटरल जो है ये फैसिलिटी अवेलेबल है। अब आते हैं what is the subsidy available under Amrut Jaldhara scheme. Amrut Jaldhara scheme जो है उसके बारे में सब्सिडी बोला गया है। तो अमृत जलधारा स्कीम जो है इसमें सब्सिडी आप लोग देखे होंगे कि जो यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड है, कितना है, फिफ्टी थाउजेंड। और ये अमृत जलधारा स्कीम जो है सामाजिक जो न्याय विभाग है उन्होंने इसको लॉन्च किया है, न्याय एवं सशक्तिकरण विभाग ये एक योजना चला रहा है भारत सरकार का, जिसका नाम है अमृत जलधारा योजना। ये नाम सुना था दिव्या जी आपने?
नहीं सर, पहली बार सुन रही हूँ।
हाँ, तो ये एक्चुअल में ये योजना जो है लेटेस्ट स्कीम है, ये लेटेस्ट स्कीम है। इस योजना के तहत अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो खेती किसानी का काम करता है और उसके पास व्यक्तिगत या सामुदायिक तरीके से अनिर्दिष्ट कृषि भूमि है, मतलब अनिर्दिष्ट का मतलब क्या होगा कि वहां पर आ, किसी तरह का आ, बंजर बंजर है, तो वो अमृत जलधारा योजना के तहत लाभ उठा सकते हैं। वैसे किसानों को सरकार से इस पर ऋण पर सब्सिडी भी दी जाती है और ये सब्सिडी जो है वो पचास हजार है। कितना है? पचास हजार है। तो ये बात जो है आप याद रखिए कि सब्सिडी स्कीम हमारे, देखो कुछ साथी यहाँ पर टाइप कर रहे हैं, कोई नहीं है ना, तो यहाँ पर जो है इसकी जो सब्सिडी है वो फिफ्टी थाउजेंड है। याद रहेगा ये, कल प्रमोशन एग्जाम आए तो इसको आप देख लीजिएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, what is the subsidy under young entrepreneur schemes. Young entrepreneur schemes के लिए एक सब्सिडी है और ये खास करके मध्य प्रदेश में काफी प्रखरता से इसको लागू किया गया है, इसीलिए मुझे लगता है कि हो सकता है ये सवाल आपके में आ जाए, लेकिन ये आएगा भी तो हायर स्केल में आएगा कि सब्सिडी में यंग एंटरप्रेन्योर हैं उनको जो एक ये स्कीम है उसमें सब्सिडी दी जाती है।
कि जो कैपिटल अमाउंट है उसका पाँच परसेंट एनुअली मैक्सिमम सात साल के लिए। कैपिटल अमाउंट जो लग रहा है उसको बिठाने के लिए यंग एंटरप्रेन्योरशिप जो इंडस्ट्री बिठा रहा है उसका पाँच परसेंट एनुअली जो है वो इंटरेस्ट सब्सिडी दी जाती है सात साल के लिए। कितना बड़ा सब्सिडी है देखिए, अगर ग्यारह परसेंट का इंटरेस्ट रेट, बारह परसेंट का इंटरेस्ट रेट लगता है तो पाँच परसेंट सब्सिडी जो है वहाँ पर दी जा रही है। तो ये आप याद रख लीजिए, five percent annually on capital amount maximum for seven year. अब अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, जरा पढ़िए जरा दिव्या जी, क्या पढ़ लिखा है पढ़िए तो।
What is mandatory amount for positive payment service? Sir फाइव लैक्स है बहुत सारे बैंकों में।
वाह, बहुत बढ़िया। बहुत सारे बैंकों में कहने क्या इसका मतलब आप
सर मैंने अपने बैंक में पता किया था तो वहाँ बोल रहे थे कि दो लाख के ऊपर हम लोग लेते हैं, तो लेकिन आपकी क्लास से मतलब ये कंफर्म हुआ था कि सेंट्रली फाइव लैक्स है, तो इसलिए।
ये ना मैंडेटरी किया है आरबीआई ने, ये कोई बैंक वैंक बहुत सारे बैंक कहने से नहीं होगा। आरबीआई ने कहा है कि भाई पाँच लाख तक आप ऑप्शनल है, आप अपना देख लो, नियम पॉलिसी बोर्ड बोलता है कि दो लाख तक है दो लाख कर लो, लेकिन पाँच लाख से जहाँ ऊपर हुआ मैंडेटरी है। तो ये है पॉजिटिव पे मैकेनिज्म जो है वो पाँच लाख से ऊपर मैंडेटरी है। नॉर्मली अगर पॉजिटिव पे मैकेनिज्म के लिए पूछा जाए उसका थ्रेशोल्ड लिमिट तो फिफ्टी थाउजेंड है। पचास हजार से ऊपर के जो भी चेक होंगे वहाँ पर ग्राहक को चेक जारी करने से पहले बैंक को बताना होगा कि मैं फलां आदमी को चेक जारी किया हूँ और चेक का नंबर ये है, चेक पर डेट ये पड़ी हुई है, फोटो वोटो खींच के दे सकता है ताकि चेक में फ्रॉड ना हो, पेमेंट के समय कहीं भी वो जो आप प्रोटेक्शन मिलता है कलेक्टिंग बैंक का, पेमेंट बैंक का, 89 में पेमेंट बैंक पेइंग बैंक को, 131 में कलेक्टिंग बैंक को, और फिर 85 में जो डीडी वगैरह है, ये सारी चीज़ें, तो ये उसका झंझट नहीं होगा, तो इसीलिए पॉजिटिव पे मैकेनिज्म किया है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, how much loan amount will be approved for board of director. कितने रुपए का अगर लोन अमाउंट होगा तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को जाएगा, ये बात कही गई है। तो ये तो बैंक के आपके पॉलिसी में है, लेकिन ज़्यादातर ग्रामीण बैंक में ये दस करोड़ एंड ऊपर का है। पर्टिकुलर ये सवाल है बड़ौदा यूपी बैंक का, तो यहाँ पर आपको टेन करोड़ एंड अबव के प्रपोजल जो हैं ये अप्रूवल के लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास जाते हैं। अब बात करते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, देखो करंट रेशियो के बारे में सवाल पूछा गया। What is current ratio? Current ratio एक ऐसा रेशियो है जो किसी फर्म के इस साल की लिक्विडिटी को बताता है, short term leverage, short term उसकी लिक्विडिटी को कैसे पे कर पाएगा। शॉर्ट टर्म उसका जो कैपेसिटी है उसको रिपे करने की, वो कैसे करेगा। तो करंट रेशियो क्या है? एक लिक्विडिटी रेशियो है जो उस फर्म की कैपेसिटी को बताता है कि उसके शॉर्ट टर्म जो डेट है उसको कैसे पे कर पाएगा विद इन वन ईयर। इसका फॉर्मूला होता है current asset divided by current liability. लेकिन समझने के लिए ये है, करंट एसेट क्या होता है? एक साल के अंदर आपके फॉर्म में नकदी रूप से में आने वाला पैसा, और करंट लायबिलिटी क्या होता है? एक साल के अंदर आप उस बैलेंस शीट से जाने वाला पैसा। तो आने वाला पैसा कम हो जाएगा और जाने वाला पैसा ज़्यादा हो जाएगा, तो इसको नेगेटिव वर्किंग कैपिटल बोलते हैं। तो करंट रेशियो क्या दिखाता है कि उस जो जाने वाला पैसा जिसको पे करना चाह रहे हैं उसके लिए आपकी कितनी क्षमता है। तो करंट एसेट ज़्यादा होगा तो आप क्षमता आपकी अच्छी है। करंट लाइबिलिटी क्योंकि वो पे करने का आपका शॉर्ट टर्म जो है आप लोन लिए हो तो उसको पे करेंगे। तो आप इसको देख लीजिएगा, एक शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी बोल दीजिएगा इसको, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी है ये। अगला है आपके स्क्रीन पर what is the DSCR ratio full form. DSCR का फुल फॉर्म पूछा गया है और डीएससीआर रेशियो की तुलना जो गणना है टर्म लोन के कैलकुलेशन में की जाती है। इसका फुल फॉर्म होता है डेप्ट सर्विस कवरेज रेशियो होता है, डेप्ट सर्विस कवरेज रेशियो होता है। यहाँ पर क्रेडिट रेशियो लिखा गया है, इसको सुधार लीजिएगा, डेप्ट सर्विस कवरेज रेशियो। तो डेट सर्विस कवरेज रेशियो को बोलते हैं डीएससीआर, और डीएससीआर के गणना जो है टर्म लोन के असेसमेंट में की जाती है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, what is the margin and LTV ratio for above rupees seventy five lakhs housing loan. LTV ratio क्या होता है? लोन टू वैल्यू रेशियो। अगर कोई हाउसिंग लोन तीस लाख रुपए तक है तो उसका एलटीवी रेशियो होता है नाइन्टी परसेंट। तीस लाख से पचहत्तर लाख है तो उसका एलटीवी रेशियो होता है एटी परसेंट, और पचहत्तर लाख से ऊपर हुआ तो उसका एलटीवी रेशियो होता है सेवेंटी फाइव परसेंट। लेकिन एलटीवी रेशियो का उल्टा करेंगे तो मार्जिन हो जाता है। तो मैंने क्या बताया, तीस लाख तक हाउसिंग लोन है तो एलटीवी रेशियो नाइन्टी है तो उसका मार्जिन टेन परसेंट होगा। तीस लाख से पचहत्तर लाख तक अगर लोन है उसका एलटीवी रेशियो होगा एटी परसेंट तो उसका मार्जिन होगा ट्वेंटी परसेंट, और पचहत्तर लाख से ऊपर का हाउसिंग लोन है तो उसका एलटीवी रेशियो हो गया पचहत्तर परसेंट तो मार्जिन होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो ये आपको याद हो गया होगा। अब बात करते हैं what is the current MSF rate. तो ये जरूर एक सवाल कल आपके प्रमोशन एग्जाम आएगा। आरबीआई का बाई मंथली मीटिंग्स होती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की, वहां पर देश में मुद्रा स्फीति को कंट्रोल करने के लिए ब्याज दर डिसाइड होते हैं। उसमें दो तरह के रेट्स होते हैं, एक पॉलिसी रेट्स होता है, एक रिजर्व रेट होता है। तो यहाँ पर एमएसएफ के बारे में पूछा गया जो पॉलिसी रेट्स होता है। तो सबसे पहले याद रखिए रेपो रेट अभी वर्तमान में 6.50 है, 6.50 आपका रेपो रेट है।
Standing deposit facility six point five six point two five percent है और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी 6.75 है। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी एक ऐसी फैसिलिटी होता है जब बैंकों को कोई लिक्विडिटी क्रंच होता है, उसको पैसे की तत्काल जरूरत होती है, तो एक दिन के लिए जरूरत होता है, एक नाइट के लिए जरूरत होता है, तो वहाँ से आरबीआई से उठाते हैं, इसीलिए इसमें रेट ज्यादा है। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी 6.75, बैंक रेट 6.75 है और रेपो रेट 6.50 है और जो है रिवर्स रेपो रेट एक है 3.35 है। अब एक रिजर्व रेशियो होता है जो करंट मतलब आपका कैश रिजर्व रेशियो होता है 4.5 सीआरआर जिसको बोलते हैं 4.50 और एसएलआर है, एसएलआर है उसका है 18%। तो ये स्क्रीन को आप जरा याद कर लीजिएगा। तो इनमें से एमएसएफ, जैसे अभी आपने देखा होगा पिछला एग्जामिनेशन हुआ था बड़ौदा यूपी बैंक का, उसमें रेपो रेट भी पूछा, मार्जिनल एमएसएफ भी पूछा, सीआरआर भी पूछा, एसएलआर भी पूछा, बैंक कितना चार पाँच सवाल इसी से पूछा, इसी रेट से। तो आप सारे रेट्स याद कर लीजिए। रेपो रेट साढ़े छः, S D F standing deposit facility six point two five, बैंकों के पास ज़्यादा पैसा है डायरेक्टली वो जमा कर देते हैं आरबीआई के पास, तो उसको एसडीएफ बोलते हैं। और M S F seven six point seven five, bank rate six point seven five, reverse repo rate three point three five, C R R four point five zero, S L R eighteen percent, याद कर लीजिए। <clears throat> What is the credit rating in government sponsor scheme, जो एक किसी बैंक के इंटरनल रेटिंग की जाती है, तो यहाँ पर क्रेडिट रेटिंग पूछा गया और ये क्रेडिट रेटिंग ये 50 कम से कम होना चाहिए, लेकिन कई बार पॉलिसी में मैंने देखा है ये कई कई बैंकों में 40 भी है। तो आप थोड़ा सा एक सरसरी निगाह में गवर्नमेंट स्पॉन्सर स्कीम्स के लिए जो रेटिंग आप लोग करते हैं उसको अपना देख लीजिएगा अपने पॉलिसीज में। हालाँकि नॉर्मली ये 50 होता है, लेकिन कई बैंकों में ये 40 भी है, तो आप एक बार देख लीजिएगा। Who is the regulatory of RRB, ये जवाब थोड़ा बताइए जरा दिव्या जी, आपका रेगुलेटरी बॉडी कौन है?
सर नाबार्ड।
अच्छा,
मतलब क्वेश्चन नहीं समझ में आया सर थोड़ा मुझे।
रेगुलेटरी बॉडी मतलब आपको जैसे नीति निर्धारण कौन करता है, आपका इंस्पेक्शन कौन करता है, आप रिपोर्टिंग किसको करते हो, आरआरबी किसको करता है? नाबार्ड, नाबार्ड को करता है।
नाबार्ड को ही सर।
तो जैसे नेशनलाइज बैंकों का रेगुलेटरी अथॉरिटी होता है आरबीआई, वैसे आरआरबी का जो रेगुलेटरी बोर्ड होता है नाबार्ड होता है। जैसे आपका यहाँ कोई फ्रॉड हुआ तो आप कहाँ रिपोर्ट करेंगे? नाबार्ड को रिपोर्ट करेंगे, है ना। आपके इंस्पेक्शन सारी चीजें जो है नाबार्ड करती है। <clears throat> अब आते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आप, नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है? National banks for agriculture and rural development. अगला है आपके स्क्रीन पर, for opening of trust account PAN is obtained before how many days. तो यहाँ पर ये इनकम टैक्स से जुड़ा हुआ और इनके ट्रस्ट अकाउंट के ओपनिंग से जुड़ा हुआ है कि जब भी कोई ट्रस्ट अकाउंट खोलते हैं ना तो इसमें बहुत सारे परमिशन लेने पड़ते हैं, क्योंकि इनमें फंड फ्लो बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर पेन बोला गया थर्टी डेज पहले वो पेन अप्लाई कर लेना चाहिए, ऑब्टेन कर लेना चाहिए। और ट्रस्ट अकाउंट जो ओपन होता है उसका परमिशन भी लेना पड़ता है रीजनल ऑफिस से, ऐसे नहीं खोल सकते सीधे। तो ये जो है ट्रस्ट अकाउंट से जुड़ी हुई एक जानकारी है, हालाँकि ये हाई लेवल का क्वेश्चन है। दूसरा ये सवाल जरा अच्छा है, आपके में भी आ सकता है। एफआईआर लॉन्च करना मैंडेटरी होता है अगर फोर्ज नोट आपके काउंटर में डिटेक्ट हुए, how many? FIR is to be launch lodged in case of forge note detected in counter. अगर एक सिंगल डिपॉजिट में फोर्ज नोट पाए जाते हैं कितने, तो एफआईआर जो है करना पड़ेगा। तो शिव कुमार जी बोल रहे हैं चार, चार नोट में नहीं करते शिव कुमार जी। चार नोट अगर मिला तो उसमें एफआईआर मैंडेटरी नहीं है। चार से अधिक, चार से अधिक बोला गया है पॉलिसी में, तो चार से अधिक क्या होगा? पाँच होगा या पाँच से, पाँच से अधिक होगा। तो चार से अधिक मतलब पाँच हुआ तभी जाके एफआईआर लॉन्च होगा। तो इसलिए एफआईआर लॉन्च करना पड़ेगा पाँच या पाँच से अधिक में। अगर चार या चार से कम पाए जाते हैं तो मंथली कंसोलिडेट करके रिपोर्ट सबमिट किया जाएगा, नोट सहित पुलिस को दे दिया जाता है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, C I R full form in CIBIL report. C I R का फुल फॉर्म क्या है जरा बताइए दिव्या जी, सी I R का फुल फॉर्म क्या होगा? हम्म, फुल फॉर्म तो एक या दो आएगा।
क्रेडिट इंफॉर्मेशन।
बहुत बढ़िया। सी ए का, इसका सी I R का फुल फॉर्म है क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, जो सिबिल रिपोर्ट में देखा जाता है। और इसका अपडेशन का फ्रीक्वेंसी क्या है दिव्या जी?
सर वो थोड़ा डाउट है, थ्री सिक्स मंथ होगा सर।
मंथली, मंथली, मंथली बेसिस पे है ना, क्योंकि वो ईएमआई वगैरह होता है ना हमारा, ईएमआई पे करना होता है मंथली, इक्विटेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट होता है, इसीलिए उनको मंथली ही मॉनिटर करेंगे तो सही आकलन होता है, इसलिए मंथली इनका ऑब्जर्वेशन होता है, मंथली इनकी फ्रीक्वेंसी होती है।
मंथली।
<clears throat> What is the gross NPA percentage in 2022 of bank Baroda UP bank? देखो यहाँ पर ग्रॉस एनपीए पूछा गया, वैसे ज्यादातर जो है नेट एनपीए पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर ग्रॉस एनपीए पूछा गया। तो ग्रॉस एनपीए बड़ौदा यूपी बैंक का वो भी 2022 का पूछा गया। फाइनेंशियल ईयर जो बाईस इकतीस मार्च 2022 में हुआ, वहाँ पर ग्रॉस एनपीए 2034 करोड़ था। अगर परसेंटेज वाइज देखेंगे तो 19.75 है ना सी कुमार जी, सही है ये?
तो ये जो 19.75 है ये तो बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन इन्होंने प्रोविजन बहुत किया कर दिया। इनका नेट एनपीए थ्री शायद वन परसेंट में वन पॉइंट टू परसेंट या थ्री परसेंट के अंदर आ गया है, अभी याद नहीं आ रहा है, बट इनका नेट एनपीए बहुत कम हो गया था। <clears throat> चलिए, तो ये एमजीबी का हमारे साथी ने बता दिया कि 2022 में 17 परसेंट ग्रॉस एनपीए और 2023 में 13 परसेंट ग्रॉस एनपीए। दोनों याद कर लीजिएगा आप, ग्रॉस और नेट दोनों याद कर लीजिएगा। Maximum compensation in ombudsman for mental agony. तो दिव्या जी बोल रहे हैं सर हमको मेंटल एगोनी का हमको बैंक देना चाहिए, इतना पढ़ाई कर दी, इतना पढ़ाई कर दी
सर एक लाख में अपना क्या होगा सर?
है, तो ये कंपनसेशन होगा क्योंकि इतने डाटा पढ़े, इतने सब पढ़े कि मेंटल मानसिक प्रताड़ना हो गया, अब हमको ना हमको पैसा दे दीजिए जैसे बैंकिंग ओम्बुड्समैन में मिलता है, क्योंकि ग्रॉस एनपीए पढ़े हैं, नेट एनपीए पढ़े हैं, क्या ही पढ़े हैं बताइए, इतना ही पढ़ लिए, कोई बात नहीं। Maximum compensation in ombudsman for mental agony ये है वन लाख, तो ये बात है एक लाख रुपए। आप एक लाख रुपए में क्या हो जाएगा बोल रहे हैं, आप बताइए कितने लोगों को एक लाख रुपए दिए हैं, इतने एक लाख रुपए बहुत हो जाता है। बस प्रमोशन मिल जाए, बहुत पढ़ लिया, मिलेगा जरूर मिलेगा, मैंने बताया ना प्रमोशन तो जरूर मिलेगा टीना जी, छोड़ेंगे नहीं हम, है ना। ओके। <clears throat> Ombudsman officer किस रैंक के होते हैं आरबीआई में? ओम्बुड्समैन के जो ऑफिसर होते हैं किस रैंक के होते हैं? तो जो ओम्बुड्समैन होते हैं, अभी तो one nation one ombudsman concept आया, 12 नवंबर 2021 को इंटीग्रेटेड ओम्बुड्समैन की शुरुआत की गई, और इसमें जो है सीआरपीसी की जो सीआरपीसी रखा गया है। तो जो ओम्बुड्समैन होंगे वो उन्होंने बोला है कि सीजीएम रैंक के होंगे, सीजीएम रैंक के होंगे, लेकिन डेप्यूटी ओम्बुड्समैन जो है जनरल मैनेजर रैंक के होने चाहिए। तो नॉर्मली जो ओम्बुड्समैन होंगे वो होंगे चीफ जनरल मैनेजर। क्या होंगे? चीफ जनरल मैनेजर होंगे। और डेप्यूटी ओम्बुड्समैन जो होंगे कम से कम जनरल मैनेजर कैटेगरी के होंगे। तो यहाँ पर जनरल मैनेजर एंड एबव है ना, जनरल मैनेजर एंड एबव इसका आंसर होगा। अब अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए जरा, टीना जी पढ़िए जरा, ये क्या सवाल पूछ रहे हैं
What is the limitation period of execution of decree near from the date of decree?
बताइए जरा, क्या जो डिग्री मिलती है?
Twelve होगा सर।
हाँ
बारह, ट्वेल्व ईयर होगा सर।
हाँ, ट्वेल्व ईयर होता है। तो ये क्या जरा समझाइए तो समझा पाएंगे?
क्या होता है, जब भी हम कोर्ट में केस लड़ते हैं तो हमको डिक्री मिलती है। डिक्री को एग्जीक्यूट करने के लिए हमको जो समय सीमा होता है, अगर कोई डिक्री मिली तो उस डिक्री का जो एग्जीक्यूट करना है उसका पीरियड होता है बारह साल। अगर बारह साल के अंदर नहीं कर पाए तो फिर हमारा डिक्री वो खराब हो जाता है, उसका लिमिटेशन खत्म हो जाता है। तो ये है लिमिटेशन पीरियड और execution of decree is twelve year. अब आते हैं गार्निशी ऑर्डर से जुड़ा हुआ सवाल पूछा गया। गार्निशी ऑर्डर से जुड़ा हुआ ये सवाल है कि गार्निशी ऑर्डर अगर कोई आया है आपकी शाखा में और वो जॉइंट अकाउंट में आया है, मतलब सिंगल नाम से आया है और जॉइंट अकाउंट में अटैच होगा कि नहीं होगा, ये पूछा गया है। तो अगर कोई गार्निशी ऑर्डर है टीना जी के नाम से आया है और अगर खाता है टीना जी और दिव्या जी, तो वहाँ पर लगेगा कि नहीं? दिव्या जी आप बताइए, लगना चाहिए?
सर जिसके नाम से आया सिर्फ उसके लिए ही होगा, तो ये इसमें ज्वाइंट में नहीं लगेगा सर।
ओके, जॉइंट में नहीं लगेगा। गार्निशी ऑर्डर अगर ए के नाम पर है और जॉइंट अकाउंट में खाता है तो the account is not attach under garnishee order, तो यहाँ पर गार्निशी ऑर्डर नहीं लगेगा। तो ये कुछ तीस सवाल थे। वैसे भी आप लोगों ने जितने सवाल पहले किए हैं वो सारे सवाल कल आने वाले हैं, तो कल से करेंगे। ये वाक्य तो कामयाबी तक पहुँचने नहीं देगा, लेकिन कल करेंगे आप जो, वो कामयाबी तक जरूर पहुंचाएगा। क्या बोला मैंने? कल से करेंगे, ये वाक्य पूरे जीवन में मनुष्य को कामयाबी तक कभी पहुँचने नहीं देगा, लेकिन आपके लिए कल जो करेंगे वही कामयाबी तक पहुँचा देगा। आप सभी के लिए मैं प्रार्थना करूँगा, थोड़ी देर आँखें बंद कर लीजिए, रीढ़ की हड्डी थोड़ी सीधी कर लीजिए और प्रार्थना करिए थोड़ा देर अपने पवित्रता के साथ, ऐसे करके आँखें बंद कर लीजिए और अपने इष्ट देवता जिसको आप मानते हैं, जिसको आप पूजा करते हैं, जिससे आप शक्ति आराधना मांगते हैं, उनको मन में याद करिए और अपने रीढ़ की हड्डी सीधी हो, दोनों पैर जमीन में अगर टच हो जाए पूरी तरह से तो बहुत अच्छा है। और मन में प्रार्थना भाव के साथ आप ये वाक्य जो मैं कह रहा हूँ उसको मन ही मन दोहराइएगा कि हे भगवान आपका कोटि कोटि धन्यवाद, हे भगवान आपका कोटि कोटि धन्यवाद, मुझे ये सुनहरा अवसर देने के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। आपने मुझे जो पिछले समय ज्ञान और ऊर्जा दिया, जो रोशनी दी, जिसके कारण आज मैं सफलता के करीब पहुँच पा रहा हूँ, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपका सदैव आभारी रहूँगा। और ये जो मैं बन पा रहा हूँ, कल प्रमोशन एग्जाम में जो भी कुछ कर पाऊँगा, ये इसका पूरा श्रेय आपको है।
आपने जो ये मुझे अवसर दिया है, इस अवसर को मैं ज़रूर हासिल कर पाऊँगा। मुझे साहस देने के लिए आपका धन्यवाद। मेरा आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए आपका धन्यवाद। और जो ज्ञान की जो प्रखर प्रभा है, जो कल जिसकी रोशनी से मैं इस सफलता तक पहुंचूँगा, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, मेरे दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल देना, मेरे दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल देना, मेरे जीवन को एक पहचान में बदल देना, मुझे कल सफलता दिला देना, मेरे रोग को निरोग में बदल देना, मेरे रोज को योग में बदल देना, मेरे जीवन को सफलता दिला देना। आपने मुझे सब कुछ दिया है, कल मेरा साथ दे देना और मुझे रोशनी जो दिए हैं पिछले समय, कल उसके उजाले के साथ मेरे साथ रहना। मैं आपका कोटि कोटि धन्यवाद करता हूँ। मैं आपका कोटि कोटि धन्यवाद करता हूँ। आपने मुझे सब कुछ दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज से मेरे साथ जो भी होगा बहुत ही अच्छा होगा। कल मेरे सफलता का दिन होगा। मैं अपने आप को सफलता के करीब महसूस कर रहा हूँ। सफलता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और ये सफलता मैं पाकर ही रहूँगा। आपका कोटि कोटि धन्यवाद। अब दोनों हथेलियों को थोड़ा सा घर्षण करिए और थोड़ा गर्माहट आते ही आंखों में रख के आप लोग धीरे धीरे अपनी आंखें खोल लीजिए और अपने आप को तरोताज़ा महसूस करिए, अपने आप को ईश्वर का धन्यवादी महसूस करिए और कल का दिन याद रखिएगा, कल का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही शानदार होगा। कल आप प्रमोशन एग्जाम बहुत अच्छे से दे पाएंगे अपने स्थिर मन के साथ और अपने ज्ञान कौशल्य के साथ और अपने तार्किक बुद्धि के साथ आप इस सफलता को हासिल करेंगे। मुझे पूर्ण विश्वास है। आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं दूंगा और कल कहीं भी मन में डाउट हुए तो आप पूछ लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। जैसे कि आपको स्क्रीन में बताता हूँ वैसे आपको मैं मन में भी बता सकता हूँ, आप एक बार ट्राई करके देख लीजिएगा।
तो आप सभी को मैं आज के सेशन में विदा लेने के लिए बोलता हूँ और आप एक बार रात्रि विश्राम करिएगा। और अभी तो इस प्रार्थना के बाद आप में ऊर्जा आ गई होगी, आपके नेगेटिविटी रिलीज हो गया होगा, तो आपके अच्छे कार्य निष्पादन, कल के सफलता के परिणाम की शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूँ। फिर मुलाकात करेंगे कल शाम को, तब तक के लिए आपका धन्यवाद, नमस्कार, thank you so much, good night.